स्वागत है आप सभी का। तो आप सभी ने यहाँ पर दोस्तों युवाओं के लिए जो यहाँ पर वित्त मंत्री दिया कुमारी के द्वारा बजट पेश किया जा रहा है और युवाओं को जो सौगातें दी गई, जो भर्तियाँ यहाँ पर दोस्तों बताई गई हैं। लेकिन देखो क्लियर करना जरूरी है। मेरा मानना यह है कि भर्तियों की घोषणा हुई है, अच्छी बात है। 2024 में एक लाख से अधिक पदों पर भर्ती होगी और आगामी चार साल में दोस्तों यहाँ पर चार लाख पदों पर भर्ती होगी। अब ये सभी यहाँ पर डिपार्टमेंट्स की सरकारी वैकेंसियों की बात हो रही है कि पूरे पांच साल में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरे पांच साल में चार लाख पदों पर भर्ती होगी दोस्तों और युवा नीति 2024 बनाई जाएगी। और साथ में दोस्तों रोडवेज में इन्होंने बताया है कि 1650 पदों पर भर्ती होगी, इसकी भी बात करेंगे। और दोस्तों इसी साल 2024 में इन्होंने बताया है कि जो पहले सत्तर हजार पदों की यहां पर बात की गई थी उसको बढ़ाकर दोस्तों एक लाख यहां पर पद कर दिए हैं। कितने कर दिए हैं दोस्तों? एक लाख पद कर दिए हैं। तो बिल्कुल अच्छी खबर है सभी युवा साथियों के लिए जो भी इस सेशन को देख रहे हैं या बाद में देखेंगे। तो राजस्थान सरकार दोस्तों बजट 2024-25 की बात करें तो आज के अंतरिम बजट में दोस्तों यहाँ पर मुख्यमंत्री और दोस्तों उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर इनके द्वारा दोस्तों पांच साल में चार लाख पदों पर भर्ती होगी और इस साल 2024 की बात करें तो यहाँ पर कितने पदों पर भर्ती होगी? एक लाख पदों पर भर्ती होगी। अब दोस्तों जो भर्ती यहाँ पर कंफर्म कर दी है इन्होंने कि राजस्थान रोडवेज भर्ती जो काफी सालों से आप लोग इंतजार कर रहे थे कि कितने पदों पर भर्ती आएगी, और दोस्तों ये 10-12 साल से भर्ती हुई नहीं है। पिछले कुछ महीनों से लगातार वीडियो भी बना रहे थे लोग कि पहले ये बात हुई थी कि नौ एक हजार पदों पर भर्ती आ रही है, उसके बाद फिर बावन सौ पद की बात हुई थी, उसके बाद अट्ठाईस सौ पद की बात हुई थी, और अब दोस्तों ऊंट के मुंह में जीरा जितना यहाँ पर वैकेंसी इन्होंने दी है, मतलब कि 1650 पदों पर इस भर्ती के लिए मंजूरी मिल चुकी है। दोस्तों चालक परिचालक भर्ती की बात करेंगे कि यहाँ पर चालक और जो परिचालक भर्ती है दोस्तों, इसकी अगर हम बात करें यहाँ पर तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि यहाँ पर जो कंडक्टर और दोस्तों यहाँ पर जो ड्राइवर है, ड्राइवर कंडक्टर पदों की भर्ती होगी, 1650 पद हैं। अगर हम योग्यता की बात करें तो सभी को मालूम है योग्यता क्या रहेगी, तो यहाँ पर दसवीं पास योग्यता रहती है। या तो ये दसवीं पास रख सकते हैं दोस्तों या बारहवीं पास भी रख सकते हैं। पहले के हिसाब से देखेंगे तो दसवीं पास ये भर्ती है दोस्तों। और इसके अलावा यहाँ पर दसवीं पास के अलावा अगर कोई ड्राइवर के लिए अप्लाई कर रहा है तो हैवी ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, और कंडक्टर के लिए अप्लाई कर रहा है तो भी उसके पास में हैवी ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। साथ में दोस्तों यहाँ पर पंद्रह दिन का या एक सप्ताह का दोस्तों यहाँ पर जो फर्स्ट एड का जो डिप्लोमा है, जो सर्टिफिकेट है, वो दोस्तों होना चाहिए। ये दोस्तों योग्यता है। अगर आयु सीमा की बात करें कि कंडक्टर के लिए आयु सीमा, तो राजस्थान में कोई भी वैकेंसी हो आयु सीमा वही अट्ठारह से चालीस, आपको ध्यान रखना है कि मिनिमम अट्ठारह और मैक्सिमम चालीस वर्ष यहां पर रखा गया है। तो एक भर्ती तो कंफर्म है कि ये भर्ती तो दोस्तों आएगी, ये भर्ती तो कंफर्म है कि राजस्थान रोडवेज भर्ती 2024 1650 पदों पर मंजूरी मिल चुकी है, जल्द इसका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। साथ ही दोस्तों अगर हम बात करें घोषणाओं की, तो घोषणा आप देख सकते हैं चार लाख पद दोस्तों चार साल में।
आने वाले आगामी चार साल में या टोटल पूरे पांच साल में, और इस साल 2024 में एक लाख पदों पर भर्ती होगी। तो ये तो दोस्तों घोषणाएं हुई हैं, लेकिन होगा क्या? क्या सच में ये इतने पदों पर यहाँ पर भर्तियां होंगी? अगर होती है तो भाई युवाओं के लिए काफी अच्छी बात है, काफी अच्छी खबर है दोस्तों। साथ ही मैं ये भी क्लियर कर देता हूं कि इन्होंने देखो, इन्होंने बताया तो है कि इतनी भर्तियां हैं कि भाई चार साल में चार लाख पद पे भर्ती हो गई, 2024 में एक लाख पद पे भर्तियां हैं, युवा नीति भी जारी करेंगे। तो यहां पर इनको बताना चाहिए कि भाई शिक्षा विभाग में, शिक्षा विभाग में दोस्तों इतने पदों पर, शिक्षा विभाग में इतने पदों पर ये भर्तियां आनी चाहिए, ये इनको मालूम होना चाहिए दोस्तों, ठीक है ना। और इसके अलावा रोडवेज का इन्होंने बता दिया, शिक्षा विभाग का बताना चाहिए कि थर्ड ग्रेड की कितनी वैकेंसी है, लैब असिस्टेंट की कितनी वैकेंसी है, अगर फोर्थ ग्रेड की यहाँ पर वैकेंसी आएगी तो उनकी कितनी वैकेंसी आएगी। अन्य जो विभाग है कि पटवारी जो है वो तो खैर पहले क्लियर कर दिया है, आरएस की नई भर्तियां कितनी आएंगी, एसआई की भर्तियां कितनी आएंगी, या बाकी के जो भी अन्य पदों पर भर्ती आने वाली है राजस्थान में, ये कितने पदों पर होगी दोस्तों, इसकी यहां पर वर्गीकरण इनको करना चाहिए, मतलब क्लियरिफिकेशन होना चाहिए था कि इस विभाग में इतने पदों पर भर्ती आएगी। ऐसे जुमला दे दिया एक तरह से, ठीक है ना, ऐसे जुमला दे दिया कि भाई यहां पर दोस्तों कि भाई पांच साल में, पांच साल में यहां पर कितने पदों पर भर्ती होगी, तो पांच चार साल में दोस्तों यहाँ पर जो है चार लाख पदों की, पांच साल में चार लाख पदों की भर्ती होगी, इस साल दोस्तों एक लाख पदों की भर्ती होगी। तो ये इन्होंने घोषणा की है, अगर ये सच में सही होती है बात तो अच्छी खबर है दोस्तों आपके लिए कि आपको सरकारी नौकरी लगने का मौका मिलेगा। तो इसीलिए अब तैयारी में आप लोग जुट जाइए, सीईटी की तैयारी करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि जल्द ही सीईटी के अंतर्गत जो आने वाली भर्तियां हैं वो आपको सामने देखने को मिलेगी। क्योंकि सीईटी की जो एग्जाम है 25 यहां पर दोस्तों सितंबर को संभावित है, आप सभी को मालूम है कि 25 सितंबर से आपकी सी ग्रेजुएशन लेवल की एग्जाम होगी और इसकी जो विज्ञप्ति आपको इसी महीने देखने को मिलेगी, ठीक है भाई। हाँ हाँ, और एक और एक और न्यूज है दोस्तों, वो है आपके सभी स्टूडेंट्स के लिए जो दसवीं पास, आठवीं पास, बारहवीं पास जो स्टूडेंट हैं, तो यहाँ पर जो मेधावी छात्र है जिनकी अच्छी परसेंटेज बनेगी, तो यहाँ पर तैतीस हजार स्टूडेंट्स को क्या मिलेंगे, टैबलेट मिलेंगे। यस, टैबलेट वितरण, टैबलेट लैपटॉप जो योजना है इसके तहत यहाँ पर तैतीस हजार विद्यार्थियों को टैबलेट मिलेंगे। इसके अलावा तीन साल की फ्री इंटरनेट कनेक्शन यहाँ पर कनेक्टिविटी मिलेगी, मतलब तीन साल के लिए आपको फ्री इंटरनेट कनेक्टिविटी मिलेगी और तैतीस हजार स्टूडेंट को टैबलेट दिए जाएंगे। इसकी भी यहाँ पर दोस्तों बजट में घोषणा हुई है। क्लियर है भाई? चलिए, तो ये दोस्तों खबर थी जो मैंने आपको बता दी है। अब आप दोस्तों बजट को देख सकते हैं।